Hello children, welcome back you all. आज हम कक्षा आठ नवीन कणिका संस्कृत पाठमाला से लेसन नंबर सेवन जो नीति श्लोक पढ़ाया था मैंने, उसी का अभ्यास कार्य करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं हमारा फर्स्ट क्वेश्चन। विजिबल हो रहा है ना सभी को? तो फर्स्ट क्वेश्चन है, एक पदेन उत्तर, एक पद में उत्तर दीजिए। अब मुझे ये नहीं पता कि आप मेरे पास ये कौन से सेशन की बुक रखी है। अगर आपके क्वेश्चन मैच कर रहे हों आपकी बुक से, बड़े ध्यानपूर्वक करिएगा, क्योंकि मेरे पास तो ये पुरानी बुक रखी थी कणिका की जो मैं अपलोड करने जा रही हूँ। तो आपके क्वेश्चन आंसर और मेरे क्वेश्चन आंसर सेम है या नहीं है ये मुझे नहीं पता, बट आप ध्यान दीजिएगा, लेसन को समझ लीजिएगा और आप अपनी बुक अपने हिसाब से करिएगा। ओके, तो क्वेश्चन है फर्स्ट, परोपकार है कस्मई भवती। परोपकार किसके लिए होता है? अभी हमने पढ़ा था, पापाय, पुण्याय, धर्माय या न्यायाय। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा? पुण्याय। तो हमने राइट आंसर पे सर्कल कर दिया। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन है, सुखार्थी काम त्यजित। सुख चाहने वाले को क्या छोड़ देना चाहिए? अभी आप अन्य पढ़ा था तो विद्याम। ठीक है, यहाँ पे ऑप्शंस गिवन है, हमको उसी में से ही फाइंड आउट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्यार्थी किम त्यजेत। विद्यार्थी को क्या छोड़ देना चाहिए? सुखम। यहाँ पे और भी ऑप्शंस गिवन है, मैं पढ़ नहीं रही क्योंकि फिर ऐसे वीडियो बड़ी बन जाती है और बच्चे बोर हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नरस्य आभरणम किम। नर मनुष्य का आभूषण क्या है? रूपम। गुणस्य आभरणम किम। गुण का आभूषण क्या है? ज्ञानम। क्षमा कस्य आभरणम। क्षमा किसका आभूषण है? तो किसका है? जैसे अब कस्य षष्ठी विभक्ति में दिया हुआ तो हम भी क्या देंगे? ज्ञानस्य। क्षमा किसका आभूषण है? ज्ञान का। हस्तस्य भूषणम किम। अब यहाँ पे किम में क्वेश्चन पूछा हुआ तो हमारा आंसर भी कैसे आ जाएगा? दानम। राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूर्ण वाक्येन उत्तर। पूर्ण वाक्य में उत्तर दीजिए। सभा मध्य क्या न शोभित शोभते। सभा के बीच में कौन सुशोभित नहीं होता? अशिक्षित व्यक्ति सुशोभित नहीं होता या विद्याहीन? तो हम क्या लिख सकते हैं? अशिक्षित है भी लिख सकते हैं और विद्याहीन भी। तो हम यहाँ पे लिख रहे हैं अशिक्षित है। अशिक्षित है बाल है सभा मध्य ना शोभते। अभी तो मैंने ये पूर्ण वाक्य उत्तर दे रखा था तो मैंने पूरा लिख दिया, लेकिन अब आप ध्यान देना कि मैं सिर्फ कै का आंसर दूंगी, ठीक है? आप अपने में पूरा लिख लेना, ठीक है, ताकि हमारी वीडियो बहुत लंबी ना बने और आप बोर भी ना हो। हंस मध्य कै ना शोभते, तो कै का आंसर किस में आ जाएगा? बकह में। तो हम यहाँ पे लिखेंगे बकह। शास्त्रम कस्य भूषणम भवति। शास्त्र किसका आभूषण होते हैं? तो राइट आंसर हमारा क्या हुआ? श्रोतस्य। कानों का होते हैं ना।
जननी जन्म भूमिश्च कस्मात् अपि गरीयसी। जननी और जन्मभूमि किससे भी श्रेष्ठ है, किससे बढ़कर है? स्वर्गात अपि, स्वर्ग से भी श्रेष्ठ है। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य किम वचन द्वयं प्रसिद्धम। अठारह पुराणों में व्यास के कौन से दो वचन प्रसिद्ध हैं? कौन से हैं? परोपकार है पुण्याय पापाय परपीडनम। तो ये हमें पूरा लिखना पड़ जाएगा यहाँ पे। हम ये भी लिख सकते हैं परोपकार है और परपीडनम, लेकिन हमें यहाँ पे पूरा ही देना पड़ेगा क्योंकि पूर्ण वाक्य में उत्तर है ये, राइट। नेक्स्ट है हमारा कि क्वेश्चन कैसे बनाते हैं। ये मैंने एक प्रश्न निर्माण की एक वीडियो अपलोड की हुई है। अगर आपको क्वेश्चन बनाने सीखने हैं तो आप मेरी एक वीडियो देख सकते हैं कि प्रश्न निर्माण कैसे करें, तो आपको बहुत इजी हो जाएगा, आप बिना सोचे समझे फटाफट लिख सकते हैं। रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणं कुरु। रेखांकित पदों के आधार पर प्रश्न निर्माण कीजिए। परोपकार है पुण्याय भवति, तो यानी कि क्या हो गया, परोपकार है प्रथमा विभक्ति एक वचन है, तो हमें किम का शब्द रूप प्रथमा विभक्ति एक वचन में चलाना है, तो हमने लिखा कै, ठीक है। अब आया अशिक्षित है बालक सभा मध्य ना शोभते, अशिक्षित बालक सभा के बीच में सुशोभित नहीं होता, तो हम सभा मध्य, यहाँ पे सप्तमी विभक्ति है तो हम यहाँ पर भी सप्तमी चलाएँगे, तो हम यहाँ पे ये अव्यय लिख दिया हमने कुत्र, कस्मिन नहीं लिखा हमने, हमने लिख दिया कुत्र, यहाँ पे अव्यय कुत्र यानी कि कहाँ पर। नेक्स्ट आया सुखार्थी विद्याम त्यजित, सुख चाहने वाले को विद्या छोड़ देनी चाहिए, तो विद्या स्त्रीलिंग शब्द हो गया, तो विद्याम दे रखा है तो हमने यहाँ पे लिख दिया काम। आप अपना पूरा लिखिएगा सुखार्थी काम त्यजेत, ठीक है। मैं सिर्फ अंडरलाइन वर्ड्स का ही आंसर दे रही हूँ, मैंने आपको बार बार बता रही हूँ कि वीडियो बहुत बड़ी ना हो जाए। गुणस्य आभरणम ज्ञानम भवति, तो गुणस्य जो है हमारा षष्ठी विभक्ति एक वचन है, तो हम किम का शब्द रूप षष्ठी विभक्ति एक वचन में चलाएँगे कस्य। जन्म भूमि स्वर्गात गरियसी भवति, अब ये स्वर्गात ये पंचमी विभक्ति में दिया हुआ है, तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे कस्मात। सत्यम कंठस्य भूषणम भवति, सत्य गले का आभूषण होता है, तो हम यहाँ पे क्या देंगे simple simple किम, राइट। नेक्स्ट पेज पे देखते हैं। मंजूषायाः पर्याय शब्दान चित्वा लिखत, मंजूषा से पर्यायवाची शब्दों को चुनकर लिखिए। अब देखो ये जो बॉक्स में हमारे मंजूषा का मतलब बॉक्स में ये जो हमारे वर्ड्स दिए हुए हैं ये बहुत इजी है। शत्रु, अच्छा फर्स्ट वर्ड है एग्जाम्पल में विद्यार्थी ने, तो राइट आंसर क्या आया छात्र। अब शत्रु को हम क्या कहेंगे, हमने पढ़ा ही है, शत्रु को हम क्या कहेंगे वैरी।
जन्मभूमि ऊपर गिवन है मातृभूमि। श्रोतस्य कान का तो यानी कि क्या हो गया? कर्णस्य। बालक है, बाल है। ऐसे ही भूषणम का आभूषणम और अम्बा का माता। राइट अब नेक्स्ट देखते हैं, परस्पर मेलनम कुरु, परस्पर मेल कीजिए, यानी कि हमारे श्लोक के साथ कुछ ये वर्ड्स दिए गए हैं तो हमें ये पूरा करना है। तो सबसे पहले क्या आया? हस्तस्य भूषणम दानम, तो हमने इसको दानम से मिला दिया। श्रोतस्य भूषणम शास्त्रम, तो हमने इसको शास्त्रम से मिला दिया। कंठस्य भूषणम सत्यम, तो हमने इसको सत्यम से मिला दिया। उसके बाद आया भूषण किम प्रयोजनम, ठीक है। अगर आपको श्लोक लर्न होगा तो ये आप बड़ी जल्दी कर सकते हैं, और वैसे ये श्लोक आपको लर्न करने चाहिए। कभी-कभी आप असेंबली में सुनाया करिए, ठीक है, अपने आप असेंबली में जाया करो श्लोक लेकर, ताकि सबके ऊपर एक अच्छा असर पड़े कि वाह बच्चे ने इतना अच्छा श्लोक सुनाया, और उसका अर्थ भी समझाइए, ठीक है। नरस्य आभरणम रूपम, गुणस्य आभरणम, गुण का आभूषण क्या था? ज्ञान। रूपस्य आभरणम गुण है, ज्ञानस्य आभरणम क्षमा, राइट। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें भी ऑप्शंस गिवन है। वैसे ये वाली बुक आपकी बहुत इजी है, हर चैप्टर में ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट ऑप्शंस गिवन है, और आपके लिए बहुत अच्छा हो जाता है कि अगर आपने अपना लेसन अच्छे से पढ़ा है ना तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, ठीक है। तो सुखार्थी डैश त्यजेत, क्या छोड़ देना चाहिए सुखार्थी को? विद्या। डैश मध्य मूर्ख न शोभते, सभा के बीच में मूर्ख सुशोभित नहीं होते। तो यहाँ पे षष्ठी विभक्ति क्या है? सभायाः, तो हमें यहाँ पे सभायाः लिखना है क्योंकि मध्य के योग में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग होता है। डैश मध्य बकह न शोभते, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? हंसों के बीच में, हंसों के बीच में हंसा नाम। अब हंस के बीच में तो हम लिखेंगे नहीं, एक हंस तो होगा नहीं, बहुत सारे हंस होंगे तभी उसके बीच में आएगा ना, इसलिए हमने यहाँ पे बहुवचन ले लिया। अष्टादश पुराणेषु व्यासस्य डैश वचने, तो हमारा क्या आ जाएगा इसमें राइट आंसर? द्वे वचने, क्योंकि जो वचन शब्द है ये नपुंसकलिंग का है, इसलिए हमने ये क्या ले लिया, प्रथमा विभक्ति द्विवचन का नपुंसकलिंग में द्वे, राइट। और ये संख्या वाला चैप्टर भी मैंने पढ़ाया हुआ है, अगर आपको समझना है तो मैंने डाल रखा है संख्या वाला भी, वो भी आप अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि ये संख्या वाला चैप्टर और प्रश्न निर्माण करें, ये दोनों ऐसे चैप्टर हैं जो आपके काम आएंगे। विद्यार्थी डैश त्यजेत, विद्यार्थी को क्या छोड़ देना चाहिए? सुखम।
तो बच्चे, ये आपका लेसन नंबर सेवन कंप्लीट हुआ और मैंने इसी हिसाब से बनाया ताकि आपके आने वाले एग्ज़ाम डेज़ में आपको ये चैप्टर हेल्प कर सके। और अगर आपकी कुछ भी हेल्प हो रही है तो प्लीज़ अच्छे अच्छे कमेंट्स लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने फ्रेंड्स को शेयर करिए ताकि उनको भी पूरी हेल्प मिल सके और ये चेन ना टूटे। Okay children, take care, bye bye.